हेलो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है। स्वागत है आपका khabarhp में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिमाचल में लटक गई हजारों भर्तियां, अब लोकसभा चुनाव के बाद ही हो पाएंगी नियुक्तियां। himachal pradesh में अब लोकसभा चुनाव के बाद ही स्कूल में हजारों शिक्षक नियुक्त होंगे। मैं देश में आदर्श चुनाव आचार संहिता लगने से टीजीटी, जेबीटी, कंप्यूटर शिक्षकों की भर्तियां लटक गई है। मैं 2 दिन पहले 1023 टीजीटी का बैच वाइज भर्ती के माध्यम से चयन हुआ है। बता दें कि इन शिक्षकों को नियुक्तियों के लिए अब जून तक इंतजार करना होगा। मैं 11 से 61 पदों पर जेबीटी की बैच वाइज भर्ती का परिणाम भी जून में ही जारी होगा। मैं कंप्यूटर साइंस से प्रवक्ता के 985 पद भरने को विज्ञापन जारी करने पर भी रोक लग गई है। मैं प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने विगत 13 मार्च को अक्टूबर नवंबर 2023 के दौरान हुई बैच वाइज काउंसलिंग का परिणाम घोषित किया है। अच्छा, इनमें टीजीटी आर्ट्स में 496, नॉन मेडिकल में 333 और मेडिकल में 194 अभ्यर्थियों का चयन हुआ है। लोकसभा चुनाव को लेकर जिले में धारा 144 लागू, 2083 पोलिंग स्टेशन बनाई गई। ये शिमला संसदीय सीट पर करीब 13,32,289 मतदाता मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। इसमें जिला शिमला, सिरमौर और सोलन के मतदाता शामिल हैं। जिला निर्वाचन अधिकारी शिमला अनुपम कश्यप ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि भारत निर्वाचन आयोग की ओर से चुनाव की घोषणा के साथ आदर्श आचार संहिता लग गई है। निर्वाचन अधिकारी अनुपम कश्यप ने बताया कि चुनाव को लेकर जिले में धारा 144 लागू रहेगी। उन्होंने चुनाव के दौरान कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए गोला बारूद और शस्त्रों को संबंधित पुलिस थानों में जमा करवाने के निर्देश दिए हैं। वह बताया गया कि शिमला लोकसभा चुनाव क्षेत्र में 13,32,289 मतदाता हैं। इसके अलावा शिमला में 902, सोलन में 592 और सिरमौर में 589 पोलिंग स्टेशन है। मैं लोकसभा चुनाव आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायत टोल फ्री नंबर 1950 पर कर सकते हैं। उन्होंने जिला वासियों से अपील की है कि चुनाव के मद्देनजर सोशल मीडिया पर किसी भी प्रकार की भ्रामक पोस्ट शेयर न करने की हिदायत दी है। हिमाचल में 10 से 50 रुपये तक महंगा होगा बाहरी राज्यों के वाहनों का प्रवेश, अप्रैल से लागू होंगी दरें। himachal pradesh में 1 अप्रैल से बाहरी राज्यों के नंबर वाले वाहनों का प्रवेश शुल्क 10 से 50 रुपये तक बढ़ गया है। वित्त वर्ष 2024-25 के लिए टोल बैरियरों पर विभिन्न श्रेणियों के वाहनों से लिया जाने वाला 24 घंटे का प्रवेश शुल्क बढ़ा दिया है। भारी मालवाहक वाहनों को अब 500 की जगह 550 रुपये चुकाने होंगे। मैं 6 से 12 सीट यात्री वाहनों को 100 रुपये और 12 सीट से अधिक को 160 रुपये देने होंगे। निजी वाहन चालकों को 50 रुपये की जगह अब 60 रुपये शुल्क देना पड़ेगा। हिमाचल राज्य चयन आयोग में पुरानी भर्तियां जारी रहेंगी, नई पर रोक। लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही आदर्श आचार संहिता लगने से राज्य चयन आयोग के माध्यम से अब नई भर्तियां नहीं हो पाएंगी। हालांकि नवगठित आयोग के माध्यम से पूर्व में जारी ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट और ग्रुप इंस्ट्रक्टर की भर्ती प्रक्रिया रहेगी।
मैं दोनों भर्ती प्रक्रियाओं को लेकर राज्य चयन आयोग की तरफ से औपचारिक रूप से चुनाव आयोग को पत्राचार किया जाएगा। मैं प्रदेश राज्य चयन आयोग ने ग्रुप इंस्ट्रक्टर के 12 पदों की भर्ती के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि CBT के लिए 26 मार्च तक ऑनलाइन माध्यम से आवेदन मांगे हैं। इसके अलावा 30 मार्च को ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट यानी कि OTA post code 1073 के 165 पदों के लिए CBT तय है। मैं आयोग के गठन के 4 माह बाद आयोग की वेबसाइट अभ्यर्थियों के लिए शुरू कर दी गई है। मैं आयोग के प्रशासनिक अधिकारी जितेंद्र साजटा ने कहा कि नई भर्ती प्रक्रिया शुरू नहीं होगी, लेकिन पूर्व में जारी भर्ती प्रक्रिया जारी है, उन्हें पूरा किया जाएगा। हिमाचल में कांग्रेस को अब नए सिरे से बनानी होगी रणनीति, जाने वजह। ये कांग्रेस के सामने अब धर्मशाला, सुजानपुर, बड़सर, गगरेट, कुटलेहड़ और लाहौल स्पीति विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव के लिए प्रत्याशियों का चयन करना चुनौती बन गया है। बीते दिनों सियासी संकट से निकली कांग्रेस को इस बात का इल्म नहीं था कि उपचुनावों का भी इतनी जल्दी सामना करना पड़ेगा। वह सभी की नजरें 18 मार्च को सुप्रीम कोर्ट में होने वाली सुनवाई पर ही टिकी थी, लेकिन निर्वाचन आयोग ने शनिवार को उपचुनाव की घोषणा कर दी। मैं लोकसभा चुनाव जीतने के लिए रणनीति बना रही कांग्रेस को अब बदली परिस्थितियों में नए सिरे से योजना तैयार करने को मजबूर होना पड़ेगा। मैं सुजानपुर से कांग्रेस के बागी राजेंद्र राणा 3 बार के विधायक हैं। मैं 2012 में इन्होंने बतौर निर्दलीय चुनाव जीता था। मैं 2017 और 2022 में कांग्रेस टिकट पर जीत दर्ज की। मैं सुजानपुर विधानसभा क्षेत्र में कांग्रेस के दूसरी पंक्ति के नेताओं में कोई भी बड़ा नाम नहीं है। यहाँ कांग्रेस को हर गुना भाग पर ध्यान देते हुए उपचुनाव के लिए प्रत्याशी तय करना होगा। हिमाचल में भाजपा बागियों को टिकट देगी या नए चेहरे उतारेगी, अभी असमंजस। लोकसभा चुनाव के साथ 6 विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव घोषित होने के बाद अब भाजपा की अगली बिसात पर सबकी नजरें टिकी है। मैं भाजपा सभी बागियों को टिकट देगी या फिर नए चेहरों उतारेगी, मैं अब यह नई पहेली है। मैं लोकसभा चुनाव ही नहीं बल्कि विधानसभा उपचुनाव के टिकटों पर भी भाजपा जल्द फैसला ले सकती है। मैं 4 में से भाजपा ने शिमला और हमीरपुर संसदीय क्षेत्रों के लिए प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं। मैं अब मंडी और कांगड़ा के टिकट घोषित किए जाने बाकी है। वहीं अयोग्य घोषित 6 कांग्रेस विधायकों के क्षेत्रों में भी टिकटों पर फैसला होना है। HPU में इस सत्र से बंद हो जाएंगे या सर्टिफिकेट कम आवेदन आने पर प्रशासन का फैसला। himachal pradesh यूनिवर्सिटी से इसी सत्र में कुछ डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स नए सत्र से बंद हो जाएंगे। बता दें कि HPU में चल रहे 5 कोर्सेज का बैच शैक्षणिक सत्र 2024-25 में नहीं बैठेगा। इन कोर्सेज में प्रवेश के लिए कम आवेदन आने के चलते यह निर्णय लिया गया है। इन कोर्सेज में PG diploma in environmental psychology के अलावा organisation psychology, diploma in adult education, guidance and counselling और MA in physical education शामिल हैं। विश्वविद्यालय वर्तमान में MPEd course भी चल रहा है। ऐसे में विश्वविद्यालय प्रशासन ने MA in physical education course को डिसकंटिन्यू करने का निर्णय लिया है। इसके अलावा अन्य कोर्सेज में बीते वर्षों में आवेदन कम आ रहे थे। ऐसे में मामले को लेकर इसी में विस्तृत चर्चा हुई और निर्णय लिया गया कि इन 5 कोर्सेज का बैच अगले शैक्षणिक सत्र 2024-25 में नहीं बिठाया जाएगा। वहीं HPU के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर SS कौशल का कहना है कि कोर्सेज को बंद करने का निर्णय इसी में हुआ है। मैं कम स्टूडेंट की संख्या होने के कारण यह डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स बंद किए जा रहे हैं।
हिमाचल से दौरा शुरू करेगा 16वां वित्त आयोग, 1 अप्रैल 2026 से लागू होगी 16वें वित्त आयोग की सिफारिशें। जब भारत सरकार का 16वां वित्त आयोग इस बार himachal pradesh से देश के सभी राज्यों के दौरे की शुरुआत करेगा। वह लोकसभा चुनाव खत्म होते ही 16वें वित्त आयोग की टीम शिमला आएगी और प्रदेश के कुछ और हिस्सों का दौरा भी करेगी। वह केंद्र सरकार ने नीति आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया की अध्यक्षता में 16वें वित्त आयोग का गठन किया है। इसमें 4 अन्य सदस्य नियुक्त किए गए हैं, जिनमें से 3 फुल टाइम मेंबर हैं। वह 16वें वित्त आयोग को 31 अक्टूबर 2025 तक अपनी सिफारिशें केंद्र सरकार को देनी है, जो 1 अप्रैल 2026 से सभी राज्यों पर लागू होंगी। हिमाचल के लिए 16वां वित्त आयोग का यह दौरा काफ़ी अहम रहने वाला है। हिमाचल को केंद्र से राजस्व घाटा अनुदान यानी रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट मिलती है, जो 15वें वित्त आयोग ने 37,199 करोड़ दी थी। हालांकि यह अनुदान हर साल कम हो रहा है। 920 स्वयं सहायता समूह को मदद, उत्पादों की गुणवत्ता मार्केटिंग के लिए जायका ने तय की कंपनी। जायका वानिकी परियोजना से जुड़े प्रदेश के स्वयं सहायता समूह द्वारा निर्मित उत्पादों की गुणवत्ता और बेहतर मार्केटिंग के लिए HCLPCL company गठित की गई है। Himachal community livelihood producer company limited का शुभारंभ अतिरिक्त प्रधान मुख्य अरण्यपाल एवं जायका वानिकी परियोजना के मुख्य परियोजना निदेशक नागेश कुमार गुलरिया ने किया। स्वयं सहायता समूह द्वारा चुने हुए निदेशकों की उपस्थिति में कंपनी का गठन किया गया। इस कंपनी के गठन होने से himachal pradesh के लगभग 920 स्वयं सहायता समूह को उनके उत्पादों को मार्केट में ले जाने में सहायता होगी। मैं ये सभी समूह अपनी कंपनी अंतर्गत गठित किए गए, मैं जिनको लगभग 9 करोड़ 20 लाख की रिवॉल्विंग फंड और 50 से 75% कैपिटल कॉस्ट मशीनों की खरीद के लिए प्रदान किया जाता है। समदो काजा ग्रामफू सड़क को 5 करोड़ 18 लाख रुपये केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने सोशल मीडिया के जरिए दी जानकारी। ये चीन अधिकृत तिब्बत सीमा से गुजरने वाली समदो काजा ग्रामफू सामरिक सड़क मार्ग का जल्द कायाकल्प होने जा रहा है। केंद्र सरकार ने इस महत्वपूर्ण सड़क के निर्माण को लेकर खंड पैकेज 4 के लिए 5 करोड़ 18 लाख 90 हजार रुपये की स्वीकृति प्रदान की है। बता दें कि केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने इसे लेकर सोशल मीडिया पर खुद सूचना दी है। यह सामरिक मार्ग हिंदुस्तान तिब्बत मार्ग को मनाली लेह हाईवे से ग्रामफू में जोड़ता है। वह सड़क की स्थिति सुधरने से पर्यटन को भी रफ्तार मिलने के साथ भविष्य में सेना के लिए भी यह मार्ग इस्तेमाल होगा। वह केंद्र सरकार ने सामरिक महत्व के 209 किलोमीटर लंबे समदो काजा ग्रामफू सड़क मार्ग को अपग्रेड कर इसे डबल लेन बनाने जा रहा है। मैं हार्ड शोल्डर के साथ इंटरमीडिएट लेन में सुधार के लिए बजट को स्वीकृति दी गई है। हिमाचल में नहीं बढ़े बिजली के रेट, राज्य विद्युत नियामक आयोग ने 1 रुपये प्रति यूनिट बढ़ाकर दिया टैरिफ। हिमाचल में राज्य विद्युत नियामक आयोग ने अगले वित्त वर्ष के लिए बिजली का टैरिफ जारी कर दिया है।
इस टैरिफ ऑर्डर में एनर्जी चार्ज को 1 रुपये प्रति यूनिट तक बढ़ाने के आदेश दिए गए, लेकिन इसका उपभोक्ताओं पर असर नहीं होगा क्योंकि राज्य सरकार अपनी सब्सिडी बढ़ाकर इसे बैलेंस करेगी। वहीं आयोग के सचिव की ओर से जारी किए गए इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ में यह बात कही गई है। इस ऑर्डर के अनुसार बिजली बोर्ड के लिए वित्त वर्ष 2024-25 में एनुअल रेवेन्यू रिक्वायरमेंट 8111 करोड़ की आंकी गई है। वह नियंत्रण से बाहर वाले पैरामीटर को देखते हुए बिजली बोर्ड के लिए औसत विद्युत सप्लाई लागत 6 रुपये 79 पैसे प्रति यूनिट आयोग ने आंकी है। इसलिए एनर्जी चार्ज में वर्तमान दरों पर 1 रुपये प्रति यूनिट की वृद्धि सभी प्रकार के कंज्यूमर्स के लिए की गई है। हालांकि छोटे और मध्यम उद्योगों के लिए यह वृद्धि 75 पैसे प्रति यूनिट के हिसाब से होगी। इस बढ़ोतरी का कोई प्रभाव उपभोक्ताओं पर नहीं पड़ेगा क्योंकि इसे राज्य सरकार अपनी सब्सिडी से पूरा कर देगी। छात्रों को 25% आरक्षण की होगी जांच, निजी स्कूलों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के बच्चों का पता लगाएगी कमेटी। जब प्रदेश सरकार ने गैर बहुसंख्यक प्राइवेट स्कूलों में दाखिल आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के 25% छात्रों का पता लगाने के लिए प्रत्येक जिले में कमेटी का गठन किया है। मैं कमेटी इन बच्चों की ओर से खर्च की गई फीस वापसी हेतु दस्तावेजों की जांच भी करेगी। प्रदेश सरकार ने 5 मार्च को प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों को मुख्य न्यायाधीश MS Ramchandra Rao और न्यायाधीश यशोधरा रिवाल दुआ की खंडपीठ के समक्ष रखते हुए यह वक्तव्य दिया है। कोर्ट ने इस वक्तव्य के पश्चात सरकार को आदेश दिए हैं कि वह कमेटी द्वारा प्रत्येक जिले से एकत्रित जानकारी मुहैया कराने के आदेश दिए हैं। उल्लेखनीय है कि प्रदेश हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को शिक्षा व अधिकार अधिनियम के प्रावधानों की अक्षरशः अनुपालना सुनिश्चित करने के लिए आदेश जारी किए थे। इसी मामले में कोर्ट ने शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत निजी स्कूलों में भी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों को 25% आरक्षण देने के आदेशों की अनुपालना रिपोर्ट तलब की थी। मैं अपने पिछले आदेशों में कोर्ट ने सभी सरकारी सहायता प्राप्त और गैर सरकारी सहायता प्राप्त निजी स्कूलों को आदेश दिए थे कि वे कमजोर वर्ग से संबंधित और वंचित समूह के छात्रों को 25% आरक्षण दें। इस साल भी 2 साल की बीएड HPU की 8,500 सीटों के लिए रहेगी पुरानी व्यवस्था। himachal pradesh विश्वविद्यालय और रीजनल सेंटर धर्मशाला सहित सभी प्राइवेट कॉलेजों में अब नए सत्र में भी 2 साल की ही बीएड होगी। मैं HPU की 8,500 सीटों के लिए पुरानी व्यवस्था रहेगी। बता दें कि नई शिक्षा नीति के तहत 2 साल के स्पेशल बीएड कोर्स को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है, लेकिन कोई भी यूनिवर्सिटी इसके लिए बाध्य नहीं है। बता दें कि HPU ने इस बार NCTE के समक्ष आवेदन नहीं किया है। ऐसे में छात्र अभी भी 2 साल की ही बीएड कर सकते हैं। मैं गौर रहे कि भारतीय पुनर्वास परिषद ने इस संबंध में नोटिस जारी किया था। ऐसे में छात्र असमंजस में थे। वहीं NCTE ने नई शैक्षणिक नीति 2020 के तहत इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम में 4 वर्षीय बीएड कार्यक्रम का प्रावधान रखा है। इसके मद्देनजर RCI ने भी 4 वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम को ही संचालित किए जाने का फैसला किया है। मैं HPU के अलावा अन्य संस्थानों में भी नए सत्र से RCI की ओर से सिर्फ 4 वर्षीय बीएड पाठ्यक्रम की ही मान्यता दी जाएगी, लेकिन हिमाचल यूनिवर्सिटी ने इस सिस्टम को लागू करने से फिलहाल मना किया है।
पशु तस्करी मामले में एक और गिरफ्तारी, यूपी से दबोच लाई पुलिस। जी हां, पशु तस्करी मामले में सिरमौर की काला आम पुलिस ने एक और गिरफ्तारी की है। वह पुलिस ने तीसरे आरोपी मोहम्मद आलिम निवासी गांव सेखू मुहाइजपुर डाकघर मुजफ्फराबाद तहसील बेहट उत्तर प्रदेश को गंदेवड़ उत्तर प्रदेश से गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। मैं आरोपी को गिरफ्तार करने के बाद पुलिस इसे सिरमौर लाई है और उसे जल्द अदालत के समक्ष पेश किया जाएगा। बता दें कि ये आरोपी काला अम्ब के हिस्सों से सोमवार को पशु चोरी करते थे और अगले ही दिन यानी मंगलवार को यूपी की पशु मंडी में बेच देते थे। मैं आरोपियों के पास से पुलिस ने पिस्टल और रौंद भी बरामद की है। ये सभी हिमाचल, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में पशु चोरी के मामले में संलिप्त हैं और उनके खिलाफ पहले से भी कई मामले दर्ज हैं। महिला को टक्कर मारकर मौके से फरार ट्रक चालक गिरफ्तार। जिस सिरमौर के काला अम्ब में हादसे को अंजाम देने के बाद मौके से फरार हुए ट्रक चालक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वह पुलिस ने ट्रक को भी कब्जे में लिया है। पुलिस ने इस मामले में आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है। वहीं 13 मार्च को नाहन के साई अस्पताल के समीप रहने वाली अंजलि ने पुलिस थाना काला अम्ब में शिकायत दर्ज करवाई थी कि शाम करीब 5:40 पर जब वह नाहन से मेंथापल में चंदेल ढाबा के पास पहुंची तो सड़क के बाईं तरफ कृष्णावती नाम की महिला मृत अवस्था में पड़ी हुई थी। वही महिला को किसी अज्ञात वाहन ने टक्कर मारी थी और वाहन चालक अपने ट्रक सहित मौके से फरार हो गया था। वह दुर्घटना की सूचना मिलते ही पुलिस थाना काला अम्ब की टीम ने त्वरित कार्रवाई करते हुए घटना की जांच शुरू कर दी। वह पुलिस ने ट्रक की तलाश के लिए पूछताछ शुरू की और सीसीटीवी कैमरे भी खंगाले। वह कैमरों की मदद से पुलिस ने हादसे को अंजाम देने वाले ट्रक का नंबर HP 17D 8033 पाया गया। वह लिहाजा पुलिस ने चालक संदीप सिंह गांव व डाकघर पुरवाला काशीपुर तहसील पांवटा साहिब को गिरफ्तार किया है। वह साथ ही पुलिस ने ट्रक को भी कब्जे में लिया है। वह एसपी सिरमौर रमन कुमार मीना ने मामले की पुष्टि की है। घट्टा से नारला की अलाइनमेंट बदलने के विरोध में ग्रामीण सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन। जे पठानकोट से मंडी के बीच बनने वाले फोरलेन के पैकेज 4 घट्टा से नारला की अलाइनमेंट को बदलने के विरोध में रविवार को जोगिंदर नगर में सैकड़ों लोगों ने सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन किया। वह संघर्ष समिति ने केंद्र व प्रदेश सरकार को चेताया कि पुरानी अलाइनमेंट को बहाल नहीं किया गया तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। बाबा बड़भाग सिंह होला मेला शुरू, सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद। जिला ऊना के अम्ब उपमंडल के मेड़ी में लगने वाला होला मोहल्ला मेले में देश ही नहीं बल्कि विदेश से भी भारी संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं, जिसे लेकर प्रशासन द्वारा मेला क्षेत्र को 10 सेक्टर में बांटा गया है। मेला क्षेत्र में कानून एवं व्यवस्था को बनाए रखने के लिए पुलिस एवं होमगार्ड के करीब 1300 कर्मचारी तैनात किए गए। वहीं असामाजिक तत्वों पर नजर रखने के लिए मेला क्षेत्र में चप्पे चप्पे पर सीसीटीवी कैमरे भी लगा दिए गए। मेला के दौरान आगजनी जैसी घटनाओं से निपटने के लिए अग्निशमन वाहनों की भी तैनाती की गई है। होला मोहल्ला मेले श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए जिला पुलिस द्वारा सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी गई है। वह जिला प्रशासन ने मालवाहक वाहनों में आने वाले श्रद्धालुओं पर लगाम लगने की भी रूपरेखा तैयार की है। मैं डीसी ऊना जतिन लाल ने कहा कि मेले के दौरान ट्रकों, ट्रैक्टर, ट्रॉली व ट्रालों में सवारियों ढोने पर पूर्णतया प्रतिबंध रहेगा। ऐसा करने वाले वाहनों पर himachal pradesh द्वारा नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी और आगे नहीं जाने दिया जाएगा।
देहरा में श्रद्धालुओं से भरे ट्रैक्टर का खुला टायर, चालक की गई जान। जी कांगड़ा जिला के देहरा में बीती देर रात एक सड़क हादसा पेश आया है। मैं ढलियारा स्थित सत्संग घर के समीप एक तीखे मोड़ पर अचानक श्रद्धालुओं से भरे ट्रैक्टर का टायर खुल गया। इस हादसे में ट्रैक्टर चालक की जान चली गई है। मैं सूचना मिलते ही पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया है और पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मृतक ट्रैक्टर चालक की पहचान काका निवासी फिरोजपुर के तौर पर हुई है। हिमाचल में दुनिया का सबसे ऊंचा पोलिंग बूथ, जानिए चुनाव से जुड़े कुछ रोचक तथ्य। ये देश में आम चुनावों को लेकर तारीखों का ऐलान हो चुका है। वहीं चुनाव आयोग ने शनिवार को लोकसभा चुनावों का ऐलान कर दिया है। वह 7 चरणों में देश में लोकसभा चुनाव होंगे। वह 19 अप्रैल को पहले चरण की वोटिंग है, जबकि 1 जून को अंतिम 7वें चरण की वोटिंग है। वह 4 जून को लोकसभा चुनाव के नतीजे घोषित होंगे। इसके साथ ही विधानसभा के उपचुनाव भी होंगे, वह जिसने नतीजे भी 4 जून को ही घोषित किए जाएंगे। चुनाव को लेकर शिमला पुलिस के पुख्ता इंतजाम, सील होंगे इंटरनेशनल बॉर्डर, जाने पूरी जानकारी। himachal pradesh में चुनाव को लेकर शिमला पुलिस के पुख्ता इंतजाम है। मैं अंतर्राज्यीय बॉर्डर से आने वाले जाने वाले लोगों पर कड़ी निगरानी रखी जाएगी। मैं शिमला पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि चुनाव के दौरान शराब और अन्य नशीले पदार्थों की तस्करी करने वालों पर कड़ी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मैं चुनावों को देखते हुए अब इन जगहों पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था करेगी। मंडी विक्रमादित्य तो हमीरपुर सीट उप मुख्यमंत्री के हवाले, 4 सीटों पर चुनाव प्रभारी नियुक्त। ये प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने लोकसभा चुनावों के लिए प्रदेश के संसदीय क्षेत्र मंडी, कांगड़ा, हमीरपुर और शिमला के लिए चुनाव प्रभारियों की नियुक्तियां की हैं। मैं इसके साथ पब्लिसिटी, पब्लिकेशन व प्रशासनिक कार्यों के लिए भी पार्टी नेताओं को तैनात किया गया है। बता दें कि उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री और 5 कैबिनेट मंत्रियों को इन सीटों का जिम्मा सौंपा गया है। लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह को मंडी सीट का चुनाव प्रभारी लगाया गया। उनकी मां प्रतिभा सिंह मंडी सीट से निवर्तमान सांसद है। नाहन के डाइट हॉल में साहित्यकारों की जमी महफिल के कविताओं व गीतों के माध्यम से दिए अहम संदेश। जिस सांस्कृतिक आस्था स्पेक्ट्रम द्वारा रविवार को नाहन के डाइट हॉल में कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में himachal pradesh विश्वविद्यालय के संगीत प्राध्यापक डॉक्टर मृत्युंजय शर्मा ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की, जबकि पूर्व प्राचार्य समाज सेवी व जाने माने शिक्षाविद प्रोफेसर अमर सिंह चौहान विशिष्ट अतिथि रहे। स्पेक्ट्रम की अध्यक्षता डॉक्टर शबाना सैयद ने अतिथियों का स्वागत किया। 2 दिनों बाद ही बंद हो गया 8 करोड़ की लागत से जाखू मंदिर में बना एस्केलेटर, जाने वजह। जब विश्व प्रसिद्ध हनुमान मंदिर जाखू में बना एस्केलेटर शुरू होने के 2 दिनों बाद ही फिर ठप हो गया। वह वीरवार को सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने 8 करोड़ की लागत से बने एस्केलेटर का शुभारंभ किया था। वह शुभारंभ के समय ही एस्केलेटर हाँफ गया था, लेकिन 2 दिनों बाद रविवार को भी एस्केलेटर बंद हो गया है। मैं आज मंदिर में श्रद्धालुओं की लंबी कतारें देखने को मिली, लेकिन एस्केलेटर बंद होने की वजह से पैदल ही मंदिर तक जाना पड़ा। वहीं कंपनी के मौजूद कर्मचारी ने बताया कि पिछले कल तक एक्सीलेटर चला है, लेकिन आज मेंटेनेंस और क्वालिटी चेक के चलते इसे बंद रखा गया है।
हिमाचल के बागी विधायकों की याचिका पर आज होगी सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, इस वजह से हुए थे अयोग्य घोषित। himachal pradesh के बागी विधायकों की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी। वह शीर्ष अदालत की वेबसाइट पर अपलोड की गई सोमवार की वाद सूची के अनुसार याचिका जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दीपांकर दत्ता की पीठ के समक्ष सुनवाई के लिए आएगी। इन विधायकों ने राज्यसभा चुनाव के दौरान क्रॉस वोटिंग में सुक्खू सरकार की जगह भाजपा को वोट दिए थे। विधायकों को चुनाव में नहीं उतारेगी बीजेपी कांग्रेस, दावा साबित करने को भाजपा को जीतनी होंगी सभी सीटें। राज्यसभा चुनाव के कारण कांग्रेस विधायक दल में हुई बगावत के बाद अब लोकसभा की 4 सीटों के साथ विधानसभा की 6 सीटों पर उपचुनाव घोषित होने से भाजपा और कांग्रेस दोनों दलों में विधायकों को चुनाव मैदान में उतरने से परहेज होगा। इसकी सबसे बड़ी वजह विधानसभा के भीतर दलीय स्थिति है। हालांकि 6 कांग्रेस विधायकों को डिस्क्वालीफाई करने के बाद अब हो रहे उपचुनाव से राज्य सरकार को राहत जरूर मिलेगी। वह उपचुनाव के बजाय यदि सुप्रीम कोर्ट से इन्हें स्पीकर के फैसले के खिलाफ स्टे मिल जाता है तो सरकार पर खतरा बढ़ जाना था। वह लेकिन उपचुनाव होने से भाजपा और कांग्रेस दोनों के लिए अब अपनी ताकत जनता के बीच में दिखाने का मौका है। कांग्रेस के इन 6 विधायकों की बगावत के बाद और 3 निर्दलीय विधायक भाजपा के साथ जाने के बाद विधानसभा के भीतर दोनों दलों की स्थिति 34.34 पर आ गई है। जल्द गोविंद सागर झील में चलेंगे शिकारा और क्रूज, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज के लिए टेंडर जारी। जब बिलासपुर जिला की गोविंद सागर झील में जल्द ही shikara, cruise, banana ride, sofa ride जैसी वाटर स्पोर्ट्स गतिविधियां शुरू हो जाएंगी। वे पर्यटक दूर दूर से आकर जिला बिलासपुर में विभिन्न जल क्रीड़ाओं का आनंद ले सकेंगे। मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने कहा कि लगभग 3 माह पूर्व गोविंद सागर झील में एडवेंचर एक्टिविटीज के लिए जिला प्रशासन बिलासपुर ने निविदाएं आमंत्रित की थी तथा इस प्रक्रिया को पूरा करने के बाद अब टेंडर अवार्ड कर दिए गए हैं। वही प्रक्रिया पूरी करने के बाद जिला प्रशासन बिलासपुर ने गोविंद सागर झील में वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज के लिए टेंडर अवार्ड कर दिए हैं। होशियारपुर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़, एक पुलिसकर्मी शहीद। ये पंजाब में होशियारपुर के गांव मंसूरपुर में अवैध हथियार रखने के संदेह में एक आवास पर छापेमारी के दौरान अपराध जांच एजेंसी टीम के एक पुलिस कांस्टेबल की गोली लगने से मौत हो गई है। मृतक की पहचान कांस्टेबल अमृतपाल सिंह के रूप में हुई है। होशियारपुर के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक यानी कि एसएसपी सुरेंद्र लांबा ने रविवार को बताया कि अवैध हथियार रखने के संदेह पर कार्रवाई करते हुए सीआईए की एक टीम ने सुखविंदर सिंह के आवास पर छापेमारी की। उन्होंने कहा कि पुलिस के घर में घुसते ही सुखविंदर सिंह ने कथित तौर पर पुलिस टीम पर गोलियां चला दी, जिससे एक गोली कांस्टेबल अमृतपाल सिंह के सीने में लगी। मैं बता दें कि एसएसपी सुरेंद्र लांबा के अनुसार सौभाग्य से ऑपरेशन में शामिल अन्य पुलिसकर्मी सुरक्षित बच गए। गोलीबारी के बाद सुखविंदर सिंह उस मौके से भागने में सफल रहा। मैं कांस्टेबल अमृतपाल सिंह को मुकेरिया के सिविल अस्पताल में भर्ती कराया गया। मैं उनकी चोटों की गंभीरता के कारण उन्हें बाद में एक निजी अस्पताल में स्थानांतरित कर दिया गया, मैं जहां इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया।
सीएम सुक्खू का भाजपा पर तीखा हमला, जयराम बिंदल के बीच चल रहा सीएम की कुर्सी का खेल। जब मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सुक्खू ने शनिवार को बिलासपुर के कलोल में आयोजित जनसभा में कहा कि पूर्व सीएम जयराम ठाकुर और भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल को सीएम की कुर्सी की भूख है, जिसके लिए दोनों के बीच जद्दोजहद चल रही है। मैं नोट के दम पर सत्ता हासिल करने के लिए जिस तरह लोकतंत्र की हत्या की गई, उसके लिए प्रदेश की जनता भाजपा को कभी माफ नहीं करेगी और इस लोकसभा चुनाव में हराकर सबक सिखाएगी। मैं नोट के बल पर भाजपा को सत्ता कभी भी हासिल नहीं होगी। मैं बागी विधायकों पर तीखा हमला करते हुए सुक्खू ने कहा कि 40 सालों के कड़े संघर्ष के बाद सीएम पद पर पहुंचा हूं। वह व्यक्ति बड़ा नहीं होता बल्कि संगठन बड़ा होता है। जो बिक जाते हैं और अपना ईमान बेच देते हैं वे कभी भी जनता के सेवक नहीं बन सकते। सुक्खू ने कहा कि हैरत भरा यह है कि पिछले कई दिनों से बागी विधायकों को जेल की तरह रखा गया, मैं कभी इधर तो कभी उधर घुमाया जा रहा है। दोस्तों, खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में अपना अपना फीडबैक जरूर दें।